हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू डियेज क्लासिस तो फ्रेंड्स आज हम जो 2018 के अंदर स्पेशल एजूगेटर का एक्जाम हुआ था उसके जो सब्जक्ट स्पेसिफिक के क्वेशन थे उनको डिसकस करेंगे यह वाले जो आंसर फ्रेंड्स ये पूरे यूट्यूब पर क्या आ फॉर्मल वीजयल एक्यूशिटी होती है वह होती है नहीं 20 बाइ 20 कि cells in the eye that response to low level of illumination are called illumination का मतलब होता है लाइट तो लो लेवल ओफ लाइट जब होती है तो उसमें उम्हारे कौन से cells work करते हैं तो वह हमारी काम करते है जो road cells होते हैं तो इसका correct answer हो जाए road cell next question is गैलो कोमा refers to the condition in which जो गैलो कोमा होता है ये कौन सी condition होता है ये एक eye related condition होती है इसके अंदर क्या होता है जो हमारे eye के अंदर का जो fluid होता है उसका pressure ज़ादा हो जाता है normal से ज़ादा जिसकी होजा से हमारे को देखने में problem आती है तो इसका correct answer हो जाएगा option number one that is fluid pressure in the eye is above normal next question is the person who first distinguished CP as a distinct medical condition पहला व्यक्ति जिसने CP को एक अलग category में रखा था कि यह normal condition नहीं है इसके लिए अलग medical condition बनाई जाए तो वो थे dr. William John Little next is the word CP was coined and popularized by तो जो CP term थी यह किसने coin करी थी किसने CP नाम दिया था तो वो थे sir William Osler next question is cerebral referred to जो cerebral होता है वो किस चीज से refer करता है तो यह होता है weakness और a problem नहीं something on a part of brain तो इसका जो correct answer हो जाएगा जो cerebral होता है मतलब कि यह brain से related होता है या तो आप इसको यह लिखा सकते कि something on the part of brain या कई बार यह भी लिखा सकता है कि related to the brain तो cerebral हमारा brain का एक part है जैसा हमें पता है तो इसमें brain से related ही होगा इस autism is characterized by जो autism होता है उसके क्या होता है unusual behavior pattern तो जो autistic बच्चे होते हैं उनका unusual होता है impaired communication skills जो उनकी communication skills होती है उसमें भी बच्चों को problem आती है और और साथ मोलगा poor interaction या poor social skills भी होती है तो इसका correct answer हो जाएगा that is option number D that is all of above next is Echoholia is defined as जो Echoholia होता है जिसके अंदर बच्चा गुन गुन आते रहता है कुछ भी तो इसका क्या मतलब होता है कैसे defined करोगे उसमें singing consistently instead of using word to speak मतलब वो गा के word के बजाए गाना पसंत करता है using no words or sound किसी भी word या sound का इस्तेमाल निकरना speaking in a monotone एक monotone में बात करना repeating words or phrases that have been said by others तो इसका जो correct answer हो जाएगा वो है option number 2 that is जो words or phrases जो भी कोई और व्यक्ती बोलता है उनको वो repeat करता है जो इकोलिया बच्चे होते हैं next is when speaking with an older adult with some hearing loss you should जब आप किसी एक बड़े उमर के व्यक्ती से या बुजर्ग व्यक्ती से आप बात करें तो आप best ear जोर से बोलोगे और जिस व्यक्ती उस व्यक्ती कान के आप पास में जोन सभी ear उसका better होगा या face them so that they can watch your lips या उन्हें अप face करोगे ताकि वह आपके जब बोल रहे हो आपके lips को पढ़े के lip reading कर सके या ask another person to translate या किसी और व्यक्ती हो कहोगे कि आपकी बात ट्रांसलेट कर दे तो जो इसका correct answer हो जाया वो है option number c that is जब भी आप किसी व्यक्ती के अगर hearing loss है उससे बात कर रहे हो तो आप कोशिश करोगे आप उसे face to face हो तो इसका मतलब जो basically यह मतलब होता है जब आपका मतलब की कोई भी hearing loss वगरा हो जाया तो उसके बाद जो भी आपका बच्चवी हो hearing ability तो उससे residual hearing के अंदर आते तो जो इसका correct answer होगा वो है c वाला that is hearing that remains without amplification मतलब बिना कोई भी amplification या modification किसी भी hearing यह मतलब without किसी भी मतलब device के जो भी आप जितना भी normally सुन सकते हो तो वह आपकी सारे residual hearing के अंदर आएगी hearing loss में भी hearing loss होता है वापका क्या कौन से कौन से टाइप का होता है that is sensor neural होता है conductive mixed या फिर sensor neural conductive mixed तो इसका correct answer हो जाया that is option number D next question is the first deaf blind student who received a college degree पहला deaf blind व्यक्ति जिसने की college में एक degree ली थी तो वो थी Helen Keller next question is dash is a genetic disorder that causes the retina to gradually degenerate with time due to cell death and often contribute to deaf blindness तो ऐसा कौन से genetic disorder है जिसकी वजय से जो retina होता है मारे time के साथ घटने लग जाती है उसकी जो power होती है और इसका main reason क्या होते है जो cells जो retina के cells होते है उनकी death होने लग जाती है और यह contribute भी करते है एक deaf blindness के अंदर तो जो इसका correct answer है that is option number one retinus pignotesia next is deaf blind is a जो deaf blind है वो कौन से तरीका का disorder है neurological disorder multi-sensory disorder muscular disorder या none of these तो इसका correct answer है that is multi-sensory disorder क्योंकि deaf blind में हमारी eye भी affected होती है और साथ साथ हमारी hearing भी affected होती है next is which of the following criteria can be used to define intellectual disability आप intellectual disability के लिए इनमें से कौन से कौन से जो characteristic है criteria को देखोंगे significantly below average intellectual functioning sexual ability होती है वो normal से कम होती है impairment in adaptive functioning generally जो भी किसी भी चीज को adapt करना है नई environment में अपने आपको adapt करना तो उसके अंदर हीना थोड़ी सी problem होती है these defects should be manifest before the age of 18 years तो जो यह है यह 18 years से पहले पहले देखने को मिल जाते आपको तो यह भी बात ठीक है तो जो इसका correct answer है वो होगा all of these next question is an impairment is एक impairment क्या है आपका तो यह है a loss or abnormality of psychological philosophical or anatomical functioning तो आपकी psychological way में या फिर physically या फिर anatomically आपके किसी भी तरह के functional में abnormality हो तो वो सारा impairment के अंडर जाएगा next is custodial comes under which classification of intellectual disability जो custodial बच्चे होते है वो कौन से तरीके से जब आप MR को या ID को define करते तो उसके अंदर आएंगे तो वो होते है educational way पे आप जब MR को या ID को divide करोगे तो custodial इसके अंदर आता है तो जो custodial बच्चे होते है उनका IQ होते है 0 से 25 के या 20 के बीच में कह सकते हो next is UDL stands for UDL होता है उसकी full form क्या होते है तो वो होते है universal design for learning next question is who formulated the UDL educational framework जो UDL का educational framework है वो किस ने दिया था तो वो दिया था Ronald L. Mac ने next question is strategic network are located in जो strategic network होते हो आपके optical lobe के अंदर मिलते हैं next is which of the following educational system supports scientific progress तो इनके अंदर से scientific progress किसके अंदर देखने को मिलते हैं में realistic, naturalistic या none of this तो जो realistic वाले होते हैं उनके जो ideas थे उसके अंदर हमें science का देखने को मिलता है scientific progress को क्योंकि वो support करते है कि जो nature है वो सारा science से related है इसमें कोई भी God वगर में यह believe नहीं करते next is who said education is the criteria of a sound mind in a sound body तो यह दिया था Aristotle ने next is which one of the following is informal education इनके अंदर से informal education का कौन सा example है government primary school तो नहीं है formal के अंदर आजया वो है का option number D that is none of these so last question of this video is who is the founder of functionalism तो functionalism के founder कौन थे तो वो थे William James